Hello friends, welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों के साथ एक वन पीस Designer dress की कटिंग शेयर की थी और आज की वीडियो में मैं उस ड्रेस की स्टिचिंग स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी ड्रेस में का ऊपर का बॉडी पार्ट है, ये फ्रंट वाला और ये बैक वाला, और ये नीचे मैंने लाइनिंग का कपड़ा रखा है। इसमें मैं इसमें नेक पे कट करूँगी लगाने के लिए। तो इसको आप देख सकते हैं कि ये टुकड़ा है एक कपड़े का, तो इसको हम ऐसे रखेंगे इस टाइप से अपनी फ्रंट पार्ट को, और फिर ये जो नेक है इसके किनारे किनारे हम इस टाइप से ये लाइनिंग बना लेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इस टाइप से ये हो गया, और फिर इधर से भी थोड़ा सा, और फिर ये आप देख सकते हैं इसको मैंने लगभग एक इंच इधर रखा है। ये देखिए, एक या डेढ़ इंच हम रख सकते हैं, वन एंड हाफ इंच भी रख सकते हैं। उसके बाद इसी तरह से ऐसे हम निशान लगा लेंगे 1.5 इंच का। ये देखिए इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, ऐसे इस टाइप से हम डॉट्स बना सकते हैं। ये हो गया, और फिर इस डॉट्स को हम ऐसे मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे मिला लेंगे और फिर इसकी कटिंग करके हम निकाल अलग कर लेंगे, और सेम वही प्रोसेस इसी टाइप से हम इसमें भी निशान लगाकर कटिंग कर लेंगे। तो ये कटिंग ये आप देख सकते हैं, ये मैंने कर दी है, और ये इस टाइप से ये कपड़ा मेरा निकल आया है। और उसके बाद ये मेरी बॉडी पार्ट में का आगे वाला फ्रंट वाला पार्ट है, और ये सीधा वाला पार्ट है, और ये उल्टा पार्ट है। तो सीधे वाले पार्ट में हम इसको इस टाइप से रखेंगे, ये आप देख सकते हैं ऐसे ये, और इसको जगह जगह से हम चाहें तो पिन अप कर दें, और उसके बाद यहाँ से ऐसे हम इस पर सिलाई चला के अटैच कर देंगे। और सेम उसी टाइप से ये आप देख सकते हैं, ये बैक वाले पार्ट में भी मैंने ये कटिंग करके इसको पिन अप कर दिया है। और ये हमारा सीधा वाला पार्ट है और ये उल्टा है कपड़े का, ये उल्टा है और ये सीधा है। तो सीधे वाले की तरफ हम इस कपड़े को रख के यहाँ से इस टाइप से स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक ये स्टिचिंग इस पार्ट में और इस वाले पार्ट में, ये दोनों में मैंने ये कपड़ा यहाँ से यहाँ तक स्टिचिंग करके ज्वाइंट कर दिया है। और अब हमको क्या करना है कि इसमें हम यहाँ पर कॉर्नर पर एक कट मार्क लगा देंगे इस टाइप से, ये देखिए, ताकि कप ये सिलाई ना कटे और ये कट मार्क हमारा लग जाए। और फिर इसके बाद हम इसको इस टाइप से पलट सकते हैं। ये देखिए, इसको ऐसे अच्छे से ऐसे सीधा कर लेंगे और फिर इसको अंदर की तरफ ऐसे पलट कर ये बहुत आसानी से ये अंदर की तरफ ये हो जाएगा।
ये देखिए इस टाइप से हम इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद ये देखिए ये नेक हमारी बन गई, ये देखिए पीछे से। और फिर इसको हम चाहें तो एक बार और ऐसे अंदर की तरफ इसको ऐसे मोड़कर अगर हम चाहें तो तुड़पाई कर दें या फिर चाहें तो मशीन भी चला सकते हैं इस पर। इसको ऐसे मोड़ मोड़ कर ऐसे हमको बनाना है, ये आप देख सकते हैं। तो हमारी नेक ये दोनों पार्ट में बन जाएगी। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं कि इसको पलट पलट कर मैंने इस पर आयरन चला दिया है, प्रेस कर दिया है, जिससे ये बैठ गया है पूरा अच्छे से। और अब इसको इधर से पलट कर इसके किनारों पर हम मशीन चला सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस टाइप से ये आप देख सकते हैं हम इसके किनारों पर सिलाई चलाते जाएंगे और ये इस टाइप से सिलाई हमारी हो जाएगी और ये हमारा नेक इस टाइप से तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये स्टिचिंग मैंने चला दी है, ये आप देख सकते हैं, और ये मेरा नेक बन गया है, ये आगे और पीछे दोनों के पार्ट में। और अब हम इसको इस टाइप से रखेंगे, ये आप देख सकते हैं ये पीछे वाला मेरा नेक है और ये दोनों सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखते हुए इसको हम इस टाइप से ऐसे बराबर से रख लेंगे और यहाँ से यहाँ तक, और ये दोनों शोल्डर हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसके ये शोल्डर दोनों मैंने ज्वाइंट कर दिए हैं, ये आप देख सकते हैं। और अब इसमें हमको स्लीव्स ज्वाइंट करनी है, तो ये स्लीव्स मैंने कटिंग की थी, ये वही है। और ये आगे ये गहरी वाली कटिंग है, ये आप देख सकते हैं, ये वाली कटिंग ये हमारे फ्रंट वाले पार्ट में जुड़ेगी। और यहाँ पर ये जो मैंने कट मार्क लगाया था, अगर हम चाहें तो यहाँ पर ऐसे निशान भी लगा सकते हैं। ये इसके मिडिल पार्ट पर, ये वाला मिडिल पार्ट इसका स्लीव्स में का यहाँ शोल्डर के ज्वाइंट पर ही ऐड होगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ही। और इसको हम इस टाइप से चाहें तो ऐसे खोल सकते हैं, ये देखिए। और उसके बाद इधर किनारे से हम कॉर्नर से स्लीव्स को ऐसे ज्वाइंट करते हुए लाएंगे, ये इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं ऐसे। और ये देखिए ये हमारा निशान दूर चला जा रहा है, ये कट वाला, यहाँ मैंने एक निशान भी कट भी किया था और ये निशान भी मैंने लगा दिया है, ये मिडिल इसका। और इसको हमको यहीं पर ज्वाइंट करना है, तो ये इतना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा हो जा रहा है, तो उसकी हम दो तीन प्लेट्स इस टाइप से छोटी-छोटी प्लेट्स बना देंगे, जिससे हमारा यहाँ शोल्डर पर थोड़ा सा पफ टाइप बन जाएगा। और फिर हम इस स्लीव्स को पूरा यहाँ तक नीचे तक ज्वाइंट कर देंगे और इसी टाइप से हम ये वाली स्लीव्स भी ज्वाइंट कर लेंगे। फ्रेंड्स ये स्लीव्स को ये बॉडी पार्ट में हम सिलते हुए ऐसे ले आएंगे, ये आप देख सकते हैं। और ये मेरा मिडिल पार्ट वाला निशान है स्लीव्स में का, और ये शोल्डर यहाँ पर मैंने ज्वाइंट किया था, तो इसको हमें यहीं पर ज्वाइंट करना है। और ये कपड़ा इतना थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, तो इसकी टू प्लेट्स हम इस टाइप से, इसको मैं ऐसे बंद करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एक प्लेट ऐसे और फिर एक और प्लेट ऐसे हम दो प्लेट इसकी हम बना देंगे और फिर दो प्लेट हम और बना देंगे इस इधर वाले कपड़े में भी। तो ये इस टाइप से ये देखिए, ये एक प्लेट हो गई और एक प्लेट हम और ऐसे बना देंगे ये और फिर इस पर हम मशीन चला देंगे ये इस टाइप से, ये देखिए। और ये हमारी शोल्डर पर थोड़ी सी फ्रिल बन जाएगी और बाकी के कपड़े को हम इसी टाइप से सीधा सीधा पूरा लाकर यहाँ तक जॉइंट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये दोनों स्लीव्स मैंने अटैच कर दी है और ये देखिए शोल्डर पर थोड़ी सी ये चुन्नटें भी आ गई हैं, जिससे ये बहुत प्यारा लुक आ रहा है। और ये स्लीव्स के नीचे हम क्या करेंगे कि इसको हम इस टाइप से पहले खोल लेंगे, ये आप देख सकते हैं। और इस पर हम बखिया थोड़ी चौड़ी करके चला देंगे, देखिए जो मैंने ऑलरेडी चला रखी है। और फिर उसके बाद इधर से जो दो धागे निकले होते हैं, इसमें से एक धागे को पकड़कर ऐसे हम सरकाएंगे तो ये देखिए इस टाइप से हमारी फ्रिल बनती जाएगी, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो इससे हम बहुत हल्की हल्की फ्रिल बना लेंगे, ये थोड़ी ही। और फिर इसके बाद एक पट्टी हम कट करेंगे। ये देखिए, ये 1.5 इंच की पट्टी मैंने कट की है, ये मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये 1.5 इंच की पट्टी है और इसकी लंबाई हम इसके अकॉर्डिंग ही रखेंगे। और फिर इसके बाद इस पट्टी को हम ऐसे रखकर इस पर सिलाई चलाएंगे। ये सीधा वाला पार्ट और ये स्लीव्स का सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रहेगा और इसको हम यहाँ से यहाँ तक पूरा इसमें अटैच कर देंगे। तो ये सिलाई मैंने चला दी है और ये पट्टी इस स्लीव्स में ऐसे अटैच हो गई है। और अब हमको क्या करना है कि इसको हम अंदर की तरफ ऐसे मोड़ेंगे, ये देखिए इस टाइप से। और फिर इसको हम ऐसे चाहें तो इस टाइप से पलट कर ऐसे अंदर की तरफ ऐसे देखिए एक बार और फिर एक बार और ऐसे मोड़कर इसके किनारों पर सिलाई चलाते जाएंगे तो ये हमारा इधर पाइपिंग की तरह बनता जाएगा। और अगर हम चाहें तो पहले इस पर पिनअप भी कर सकते हैं और फिर उसके बाद हम इस पर सिलाई चला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने जगह जगह से पिनअप कर दिया है इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करके। उसके बाद इसको ऐसे हम सीधा कर लेंगे और ऐसे पिन को निकाल कर फिर बिल्कुल इसके किनारों पर ऐसे हम सिलाई चलाते जाएंगे और ये हमारी स्लीव्स में इस टाइप से पाइपिंग लगता जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं कि ये स्लीव्स ये मेरी बनकर रेडी हो गई है, ये इस टाइप से। और अब हम क्या करेंगे कि ये ऊपर वाला हमारा बॉडी पार्ट है, पहले हम इसको इस टाइप से ऐसे पलट कर उल्टा कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसको मैंने पलट कर उल्टा कर दिया है और अब ये शोल्डर है तो इसको हम ऐसे नापेंगे। ये देखिए, ये 3.5 इंच है और इस टेप को हम ऐसे ये डबल कर लेंगे। ये हो गया और यहाँ पर एक निशान ऐसे लगा लेंगे तो ये इसका मिडिल पार्ट निकल आया है। फिर यहाँ से हम टेप को सीधा नीचे की तरफ लाएंगे, ये देखिए, और यहाँ नीचे हम ऐसे निशान लगा लेंगे और फिर 10 इंच पर ये ऊपर से ये 10 इंच पर हम एक पॉइंट लगाएंगे इस टाइप से और फिर इस पर हम एक सीधी लाइन ऐसे ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, ये हो गया, ये इस टाइप से हो गया। और यहाँ पर हम हाफ हाफ इंच की ऐसे हाफ इंच इधर से और हाफ इंच इधर से ये टक्स डाल देंगे जैसे ब्लाउज़ में हम डालते हैं, और सेम वैसा ही हम इधर भी डालेंगे और सेम वैसा ही हम यहाँ पीछे भी बना लेंगे। तो इधर की तरफ डालने के लिए हम अगर चाहें तो इसको ऐसे हम बराबर से इस टाइप से ऐसे फोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए, ये ऐसे हो गया और फिर इसको शोल्डर को ऊपर से ऐसे मिलाते हुए इस पर हम ऐसे टैप कर लेंगे तो ये निशान हमारा हल्का सा इस तरफ भी आ जाएगा। तो फिर इसको हम बहुत ही आसानी से इस टाइप से ये आप देख सकते हैं ऐसे डार्क कर सकते हैं। ये, ये हो गया और यही निशान हम इधर बैक साइड में भी लगा लेंगे और फिर हम इसकी टक्स बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये टक्स आप देख सकते हैं, ये आगे वाले पार्ट में और पीछे वाले पार्ट में भी मैंने बना दिया है। और अब हमको क्या करना है कि यहाँ स्लीव से पकड़कर ऐसे और ये पूरा नीचे तक ये दोनों बगल से हम इसको अटैच कर देंगे और इसको हम ऐसे पलट लेंगे पहले। और ये आप देख सकते हैं इस टाइप से पहले हम इसको उल्टा कर लेंगे और फिर उल्टा करने के बाद पूरा यहाँ से लाकर और नीचे तक दोनों तरफ हम इसको अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये ऊपर वाला बॉडी पार्ट बन गया है। उसके बाद मैंने ये तीन फ्रिल कट की थी, तो ये सबसे छोटी वाली जो फ्रिल है, ये तीनों फ्रिल डबल डबल है, ये आप देख सकते हैं, ये पूरी लंबी है। ये देखिए, इसी टाइप से ये भी दोनों पूरी लंबी है, डबल है। तो इसको हम पहले ऐसे उल्टा करके इस टाइप से ये यहाँ से पकड़कर अटैच कर देंगे, जिससे ये आपस में ज्वाइंट हो जाए। और फिर उसके बाद इसके ऊपर ऊपर हम बखिया थोड़ी चौड़ी करके चला लेंगे, ये पूरा इस किनारे से लेकर इस किनारे तक, जिसको खींच कर हम फ्रिल बना लें। और फिर उसको हम इसमें, इसमें घेर जैसे अटैच किया जाता है वैसे हम इसमें अटैच करेंगे। और बाकी की ये दोनों फ्रिल जो है फ्रेंड्स, इसमें हम ऊपर की तरफ यहाँ पर अगर चाहें तो इस टाइप से ऐसे एक बार ऐसे और एक बार ऐसे मोड़कर इस पर सिलाई चला दें, या फिर हम चाहें तो पिको भी कर सकते हैं इस वाली फ्रिल में भी और इस वाली फ्रिल में भी हम ऊपर की तरफ या तो मोड़कर सिल लें या फिर पिको कर लें। तो फ्रेंड्स, इस पर मैंने बखिया चौड़ी करके चला दिया है ये पूरा, और इसको साइड में मैंने अटैच भी कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और अब इधर जो दो धागे निकले होते हैं इसमें से एक धागा पकड़कर हम इसको इस तरह से सरकाएंगे तो ये देखिए कितनी प्यारी फ्रिल बनती जा रही है। तो इसी टाइप से धागे को इधर से भी, और अगर हम चाहें तो इधर से भी धागे को पकड़कर और सरकाकर इस टाइप से ये देखिए फ्रिल बना सकते हैं। और इसकी फ्रिल बनाकर हम इतने में ही एडजस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको धागे को सरका सरका कर ये आप देख सकते हैं ये फ्रिल मैंने तैयार कर ली है और ये इसी बॉडी पार्ट के बराबर ही है। और अब हमको क्या करना है कि ये सिलाई मेरी है किनारे वाली, इसको हम यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से ये, और फिर इसमें हम इसको इस टाइप से अटैच करते जाएंगे इस फ्रिल को अपने इस बॉडी पार्ट में इस टाइप से, और अटैच करते हुए फिर इसको हम अगर चाहें तो ऐसे पलट कर ये आप देख सकते हैं ऐसे भी अटैच कर सकते हैं इसको, और इसको इस टाइप से ये देखिए अगर हम चाहें तो इन दोनों को पिनअप भी कर सकते हैं। और ऊपर वाले बॉडी पार्ट में इस फ्रिल को हमें पूरा सिलाई चलाकर अटैच कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये ऊपर वाला घेर है और इसको मैंने जगह जगह से ये आप देख सकते हैं पिनअप कर दिया है नीचे ये बॉडी पार्ट में। और अब इसके ऊपर बहुत ही आसानी से मैं इस टाइप से सिलाई चलाती जाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये फ्रिल मैंने अटैच कर दी है, ये आप देख सकते हैं। और ये सेकंड वाली फ्रिल है, इसको हम ऊपर से ये आप देख सकते हैं बखिया चौड़ी करके मैंने पूरे फ्रिल पर चला दी है और ऊपर से मैंने पिको कर दिया है। यहाँ पर अगर आप चाहें तो मोड़ के सिलाई भी कर सकते हैं, वैसे मैंने पिको कर दिया है और बखिया भी चौड़ी करके चला दी है। और अब इधर से जो दो धागे निकले होते हैं इसमें से एक धागा इस तरह से मैं पकड़ूंगी और पकड़कर इसकी भी मैं ऐसे ही फ्रिल बनाऊंगी। ये देखिए ये इस टाइप से फ्रिल बनती जा रही है, कितनी प्यारी। तो इसको ऐसे ही सरका सरका कर धागे को हम फ्रिल बना लेंगे और ये फ्रिल हमारी पूरी इस नीचे वाले फ्रिल के अकॉर्डिंग ही होगी। और फिर इसको पूरा मतलब जब हम फ्रिल बना लेंगे तो इसके ऊपर हम इसको पहले ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर से इसको ऐसे रखकर ये आप देख सकते हैं इस फ्रिल को, और इसके ऊपर हम सिलाई चलाते जाएंगे। तो ये हमारी छोटी-छोटी चुन्नटें टाइप बहुत प्यारी फ्रिल, इस फ्रिल के ऊपर एक और फ्रिल अटैच होती जाएगी।
तो फ्रेंड्स, ये मैंने फ्रिल धागे को खींच खींच कर बना ली है, ये देख सकते हैं आप, ये डबल है और ये इसी के नाप की है, इसी के अकॉर्डिंग मैंने बनाया है। और अब इसको हम ऐसे पलटकर इस कपड़े को यहाँ से यहाँ तक पहले ज्वाइंट कर देंगे और जब ये ज्वाइंट हो जाएगा तो फिर उसके बाद इस फ्रिल को इसके ऊपर ऐसे रखकर तब हम पूरा स्टिच कर देंगे। और अगर हम चाहें तो पहले पिनअप भी कर सकते हैं और फिर उसके बाद सिलाई कर लें। तो फ्रेंड्स, इस फ्रिल को मैंने इसके ऊपर ये आप देख सकते हैं पिनअप कर दिया है जगह जगह ये सब। और अब बहुत ही आसानी से इस टाइप से मैं मशीन चलाती जाऊंगी और पिन्स को निकालती जाऊंगी, जिससे ये फ्रिल मेरे फ्रॉक में अटैच होती जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये फ्रिल आप देख सकते हैं, ये मैंने इसमें अटैच कर दी है और सेम बिल्कुल इसी तरह ये थर्ड वाली फ्रिल भी, इस पर भी मैंने यहाँ बखिया चौड़ी करके चला दी है और ऊपर की तरफ से मैंने पिको कर दिया है और इस लास्ट फ्रिल में मैंने नीचे की तरफ भी पिको किया है, क्योंकि इसके नीचे अब मेरे को और कोई फ्रिल नहीं अटैच करनी है। तो सेम उसी तरह से इसमें भी ऐसे धागे को ऐसे सरका सरका कर ये आप देख सकते हैं हम फ्रिल बना लेंगे इसके अकॉर्डिंग और फिर इसके ऊपर रखकर इसको भी हम इसमें अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये फ्रॉक लगभग बनकर रेडी हो चुकी है और ये नीचे वाली फ्रिल भी मैंने इसमें अटैच कर दी है। और अब अगर हम चाहें तो यहाँ पर हम बेल्ट भी अटैच कर सकते हैं। तो बेल्ट के लिए मैंने ये दो पट्टियाँ कट की हैं, ये आप देख सकते हैं। इस पट्टी की चौड़ाई फोर इंचेस है और इसकी लंबाई हम अपनी इच्छा मुताबिक ले सकते हैं। वैसे मैंने थर्टी वन इंचेस इसकी लंबाई ली है और इस बेल्ट को ऐसे हम फोल्ड करेंगे, ये सीधा वाला पार्ट है, इसको ऐसे मोड़कर और इसके किनारों पर हम सिलाई चला लेंगे। और एक किनारे से अगर हम चाहें तो ऐसे तिरछा कटिंग कर सकते हैं और पूरा यहाँ से लेकर नीचे तक सिलाई चलाकर इसको हम पलटकर सीधा कर लेंगे इस दोनों बेल्ट को। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने यहाँ से यहाँ तक ऐसे सिलाई कर दी है और अब किसी पेन या पेंसिल की मदद से हम इसको इस टाइप से पलटकर सीधा कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने ऑलरेडी सीधा कर लिया है। इसको इस टाइप से ये देखिए पेन से हम बहुत ही आसानी से ऐसे सीधा कर सकते हैं। ये देखिए, ये इधर से ऐसे निकल आएगा, फिर इसको हम ऐसे सीधा कर सकते हैं और इसको किसी सुई वगैरह से इसकी कॉर्नर को भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये दोनों बेल्ट बन गई है और इस बेल्ट को इधर कॉर्नर पे हम ऐसे यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक सुई से टाँक देंगे और इसको भी इधर से, और फिर ये फ्रॉक बनकर रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो फिर चलिए देखते हैं कि ये फ्रॉक पहनने के बाद कैसा लुक लाती है।
तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये वन पीस Designer dress बनकर रेडी हो गई है और इस ड्रेस का लुक पहनने के बाद कितना प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये Designer dress बनाने की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।